हेलो, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम प्रियंका है और स्वागत है आपका मेरे channel cook and blog with Priyanka Sinha में। आज हम शेयर करेंगे आपके साथ atta chocolate cake की रेसिपी और ये केक हम बनाएँगे विदाउट अवन, विदाउट चीनी। गैस स्टोव पे हम इसे बनाएँगे और ये बहुत स्पंजी सॉफ्ट सा बनके तैयार होगा। आप देख सकते हैं ये कितना सॉफ्ट दिख रहा है और ये बनके तैयार भी होगा एकदम स्पंजी। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको यकीन ही नहीं होगा कि ये atta cake है और हम इसे गैस स्टोव पे बनाए हैं। बहुत सिंपल और आसान रेसिपी है, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा ये रेसिपी।
तो अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल का बटन प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा हर वीडियो आपके पास जल्दी पहुँच सके। और वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। Thank you. तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का स्पेशल रेसिपी।
केक बनाने के लिए सबसे पहले हम गैस ऑन करेंगे और एक कढ़ाई चढ़ाएंगे। कढ़ाई में डालेंगे नमक, एक कप करीब ये नमक है। नमक डाल के इसे अच्छे से हम फैला लेंगे और इसके बाद इसमें एक हम स्टैंड डाल देंगे और इसे ढक्कन बंद करके इसका लीड लगा के हम इसे गर्म होने छोड़ देंगे। मीडियम गैस करके हम इसे छोड़ देंगे और जब तक ये गर्म होगा तब तक हम अपना बैटर बना लेंगे। तो यहाँ पे हम स्टैंड रख देते हैं। मीडियम टू स्लो कर दीजिएगा गैस, तो ये गर्म होते रहेगा और इधर हम अपना बैटर बना लेते हैं। तो इसे हम बंद कर दिए। अब हम यहाँ पे बैटर बना लेते हैं। तो बैटर बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पे हाफ कप गुड़ ले रहे हैं और हाफ कप गुड़ में हम हाफ कप दही डालेंगे। जितना गुड़ लिए हैं उतना ही इसमें हम दही डालेंगे और इसे अच्छे से हम मिक्स करेंगे। तब तक इसे अच्छे से मिक्स कीजिएगा जब तक ये गुड़ अच्छे से मिल ना जाए दही में। तो इसे अच्छे से मिला लीजिएगा। अब यहाँ पे ये अच्छे से मिल गया है। तो अब हम इसमें हाफ कप रिफाइंड ऑयल डाल रहे हैं। आप इसके जगह पे बटर भी ले सकते हैं। रिफाइंड ऑयल डाल के इसे अच्छे से थोड़ी देर हम मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा मिक्स करके अब इसमें हम डालेंगे एक कप आटा। तो आटा को आप छान के ज़रूर डालिएगा, या आप इसके ऊपर भी या अलग से भी इसे छान लीजिए, उसके बाद इसमें डालिए। तो हम यहाँ पे एक कप आटा ले रहे हैं और एक कप आटे में हम डालेंगे one fourth cup cocoa powder और एक टेबल स्पून इसमें हम डालेंगे बेकिंग पाउडर। एक टेबल स्पून इसमें बेकिंग पाउडर डाल लेते हैं। उसके बाद इसमें हाफ टेबल स्पून इसमें हम डालेंगे बेकिंग सोडा और इसे अच्छे से छान लीजिए आप। आप चाहे तो इसे अलग से छान के इसमें डाल लीजिए, हम इसके ऊपर ही छान रहे हैं, लेकिन इसे छानना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो इसमें लम्स रहते हैं। तो इसे छान लीजिएगा ज़रूर से। हम इसे छान लेते हैं। तो यहाँ पे हम पूरा छान लिए और ये सब जो निकला है ना उसे हम हटा देंगे। अब इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं।
इसके बाद इसमें हम डालेंगे हाफ कप मिल्क। तो मिल्क ले लीजिएगा और मिल्क ज़्यादा गर्म या ठंडा मत लीजिएगा, रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए। तो इसमें अब हम डालेंगे मिल्क, और मिल्क एक बार में नहीं डालिएगा, थोड़ा थोड़ा सा डालिएगा और इसे अच्छे से मिक्स करते जाइएगा। थोड़ा थोड़ा सा डालेंगे और इसे हम मिक्स करते जाएंगे। तो इसे हम थोड़ा थोड़ा सा दूध डाल के मिक्स करेंगे, फिर दूध डालेंगे, फिर मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे अब आप देख सकते हैं कि बैटर हमारा तैयार हो गया है और पूरा हाफ कप मिल्क लग गया है इसमें। तो ऐसा ही बैटर हमको बनाना है, इसे ज़्यादा पतला नहीं करना और इसे गाढ़ा नहीं रखना। तो ये एकदम परफेक्ट है। अब इसमें हम डालेंगे थोड़े से ड्राई फ्रूट्स। तो यहाँ पे हम डाल रहे हैं थोड़ा सा काजू, थोड़े से किशमिश, थोड़े से बादाम, थोड़े से पिस्ता डालेंगे और थोड़ा सा इसमें हम टूटी फ्रूटी डालेंगे और इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो ये सब डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। तो ये अच्छे से मिक्स हो गया। अब इसे हम एक टिन ले लेंगे, इसे साइड में रख देते हैं और यहाँ पे हम केक टिन ले लेंगे। आप कोई भी ऐसा बर्तन ले सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप केक टिन में ही इसे बनाएं। सबसे पहले हम इसे ग्रीस कर लेंगे। तो आप इसे बटर, घी, ऑयल किसी भी चीज़ से थोड़ा सा ग्रीस कर लीजिए। हम यहाँ पे ऑयल ही लगा रहे हैं इसके अंदर, इससे हमारा केक इसमें चिपकेगा नहीं। अब इसमें आप अगर आपके पास बटर पेपर है तो बटर पेपर डाल लीजिए, अगर आपके पास बटर पेपर नहीं है तो कोई बात नहीं, आप कोई सा भी पेपर को ऐसे राउंड शेप में कट कीजिए और उसको इसके अंदर डाल दीजिए और उसके ऊपर से फिर से थोड़ा सा ऑयल या घी, बटर जो भी आप लगा रहे हैं उसे थोड़ा सा और इसके ऊपर भी आप लगा दीजिए। इससे हमारा केक आसानी से बाहर निकल जाएगा। तो हम इसे ग्रीस कर लिए। अब इसमें हम ये जो बैटर बना के रखे हैं वो सारा इसमें हम डाल देंगे। तो सब डाल देते हैं और इसे अच्छे से थोड़ा सा आप इसे टैप कर दीजिएगा ताकि इसके अंदर जो एयर हो वो बाहर निकल जाए। तो यहाँ पे इसे हम टैप कर दिए और थोड़े से ड्राई फ्रूट्स हम बचा के रखे थे इससे गार्निशिंग करने के लिए, तो इसके ऊपर थोड़े से ड्राई फ्रूट्स आप डाल दीजिए, इससे ये देखने में बहुत सुंदर लगेगा। तो इसके ऊपर हम थोड़े से ड्राई फ्रूट से गार्निशिंग कर लिए। तो इसे हम सजा लिए अच्छे से। अब इसे हम बेक करेंगे। तो इसे आप कढ़ाई में बहुत सावधानी से डालिएगा क्योंकि कढ़ाई हमारा बहुत गर्म है, तो इसे आप ध्यान से डालिएगा। आप कढ़ाई की जगह पे अगर आपके पास बड़ा सा प्रेशर कुकर है तो प्रेशर कुकर भी ले सकते हैं और उसका रबर और विसल आप निकाल दीजिएगा और उसके बाद उसे बंद कीजिएगा। तो इसे बंद करके हम 30 से 35 मिनट तक इसे हम स्लो टू मीडियम गैस पे पकाएंगे।
तो यहाँ पे 35 मिनट हो गया है तो हम इसे चेक कर लेते हैं। तो आप कुछ भी चाकू या टूथपिक कुछ भी लंबा सा एक लीजिए और इसके अंदर डालिए और निकाल के देख लीजिए। अगर गीला आ रहा है तो इसका मतलब वो नहीं बना है, आप उसे थोड़ी देर और पका लीजिए। पर यहाँ पे मेरा केक बन गया है, आप देख सकते हैं पूरा क्लीन निकल रहा है ये कांटा। तो अब हम इसे निकाल लेते हैं बाहर, इसे हम ठंडा कर लेंगे। ठंडा होने के बाद ही आप इसे टिन से बाहर निकालिएगा, इसे ठंडा होने दीजिएगा। तो ये ठंडा हो गया है अच्छे से। तो एक बार आप चाकू को किनारे किनारे घुमा दीजिएगा, उसके बाद इसके ऊपर एक प्लेट रख के इसे पलट लीजिएगा और एक दो बार आप उस इसके ऊपर टैप करेंगे ना तो केक नीचे आ जाएगा अपने आप। उसके बाद ये पेपर हम हटा देंगे। अब आप देख सकते हैं कि हमारा केक एकदम स्पंजी सा बन के तैयार हुआ है। हम आपको उठा के दिखा रहे हैं, एकदम स्पंज जैसा ये बन के तैयार होता है, एकदम हल्का सा है ये केक। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब इसे हम काट लेंगे, तो आप अपने मनपसंद शेप में इसे काट लीजिए। हम इसे स्क्वायर शेप में कट किए हैं, तो हम इसे काट लेते हैं। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये बहुत टेस्टी केक बनके तैयार होता है। और हम इसमें ना मैदा यूज किए ना चीनी यूज किए और विदाउट अवन हम इसे बनाए हैं। और आप देखें हैं कितने आसानी से ये बन गया है। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर आप किसी और को खिलाएंगे ना तो उन्हें पता भी नहीं चलेगा कि ये आटा का केक है। ये टेस्टी के साथ साथ बहुत हेल्दी भी है, क्योंकि हम इसमें मैदा यूज नहीं किए हैं, चीनी भी यूज नहीं किए हैं और इसे हम विदाउट अवन बनाए हैं, गैस पे बनाए, बहुत आसानी से बन गया है। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और हमें बताइएगा कि कैसा लगा ये मेरा रेसिपी। तो अगर मेरा रेसिपी आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल का बटन प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा हर वीडियो आपके पास जल्दी पहुंच सके। और वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू पूरा वीडियो देखने के लिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।